क्या आपने प्राइवेट कंपनी से प्राइवेट बैंक से या किसी प्राइवेट फाइनेसर से लोन ले रखा है अगर लोन ले रखा है तो फिर आप सावधान हो जाएगा देखिए आज कल बहुत बड़ा प्रेज चल रहा है लोन लेने का और लोन देने का अब किसी भी प् पर आप लोगों को बड़ी आसाने के साथ लोन मिल रहे हैं तो जितनी आसाने से आप लोगों को जो लोन मिल रहे हैं और जितनी आसाने से आपको पैसे मिल रहे हैं और उन पैसों को लेके आप उन पैसों को गलत तरीके से यूज कर रहे हैं तो आप पिल्कुल सावधान हो सक कि आधिया है और उनको वापस कितना बुगतान करना पड़ेगा और अनेक ऐसी उलजने के बा उन लोगों को पता चलती है लेकिन लोगों को बिल्कुल भी पताने चलता कि कि हम क्या कर रहे हैं। हम किुसे लोन दे रहे हैं हम कहा旨 से जुकाईते हैं। मैं काफी जगे घुनता हूं फीलता हूं देखता हूं कि आजकार एक tred चला है। ऐसा trend चला है कि लोग इंट्रेश्ट पे पैसा लेकर। tuA, किसी फ्राइविट कंपनी से उन सभी लोगों से मेरी अपील है कि प्लीज अगर आपके पास कोई income of source अगर नहीं है तो आप इस प्रकार का कदम ना उठाएं एक कदम आपका आपकी आने वाली PD को इतना दलदल में फसा के छोड़ देगा कि आप लोग समझ भी नहीं पाएंगे कि आपने क्या किया ऐसा क् मैं देखता हूं कि लोग कुछ भी नहीं सोचते हैं कुछ भी नहीं समझते हैं पड़ोशी के घर में अगर अच्छा मकान बना है तो उनके जिद होती है कि मुझे भी एक अच्छा घर बनाना है लेकिन उसके घर में ना कोई कर्मचारी है ना उसके पास कोई business है ना ही उसक अपना बड़ा 10 से 15 लाख रुपए का घर बनाने की सोच लेते हैं ऐसे काफी लोग मैंने देखे हैं गाओं में लोग अपना बड़ा बड़ा घर बनाकर दूटते जा रहे हैं बड़े नुक्सान में आ रहे हैं उनके पास income of source का कोई भी source नहीं होने के बावजुद भी व एक क्रेज है एक जमाना है कि मुझे नया घर बनाना है चाए मुझे पैसा कहें से भी लेना पड़े चाए मुझे किसी से उधार लेनी पड़े चाए मुझे किसी से इंट्रेश्म पैसा लेना पड़े और काफी मैं देख रहा हूँ कि जो भी government करनचारी है retirement होने के बाद उनका सबसे पहला सपना यही होता है कि जो भी मैंने पैसे retirement के मिले हैं वो पैसे मुझे अपने घर बनाने में ही लगा ले तो मैं आपको बता दू कि ये घर बनाना आसान है लेकिन इसको maintain करना बहुत मुश्किल है इस महेंगाई के समय में आप इन पैसों का जो दूर्पयों करते हैं बिना आवसकता कि आप घर बना रहे हैं बिना किसी वज़य से अपने पुराने घर को तोड़कर नया घर बना रहे हैं या फिर आप अपने गाउं को छोड़कर सेर की तरफ प्लाइन कर रहे हैं और वहां जाके एक महेंगा प्लाट खरीद के उसमें घर बना रहे हैं, ये सायथ मेरे इसाब से आप लोगों के फ्यूजर के लिए, आप लोगों के पविश्य के लिए और आपके बच्चों के पविश्य के लिए ये मुझे थूड़ा सा सही नहीं लग रहा है, बाकी आपक अपने एक limited investment में आप अपना घर बनाएं, लेकिन किसी की देखा देखी, ये बड़े घर बनाना, लोन लेना, ये कहीं की भी समझदारी नहीं है, काफी ऐसे लोग हैं जो इस पकार के जो जाल में फसकर, आज इस मुशिवत में आके फस गए, कि वह ना तो वह घर बिगता ह और ना ही वो उनकी maintain कर पा रहे हैं, और ना ही वो करजा जो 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 उतार पा रहे हैं, मेरी बात को कोई व्यक्ति अदरवे में ना ले, गलत विचारों में ना ले, क्योंकि आज काल, बहुत से ऐसे लोग में देखे हैं, जिन लोगों के पास कुछ भी source नहीं होने के कारण फिर भी वो अपना एक घर बनाने के चक्कर में इतना बड़ा loan ले लेते हैं, लेकिन उनको loan लेते समय ये बिल्कुल भी पता नहीं होता है, कि वो कहां से loan ले रहे हैं, इसकी interest rate क्या है, इनको वापस कितना भूतान करना होगा, जिस से पैसा लिया है, उसकी terms condition क्या है, उस लोन लेके उसके बाद वो डूबने की कंगार पर आ जाते हैं, मैं आपको बड़ा एक आसाने से एक logic समझाता हूँ, आज से कुछ वरसों पहले कोई किसी को loan मिलना जो है, वो आसान नहीं था, बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल से loan मिलता था, लेकिन loan मिलता था उस लेकिन आज कल आज कल आपको किशी को phone करने की ज़रूरत नहीं है, आपको भी phone करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास महने में कम से कम 2-5 ऑन तो जरूर आती होगी, कि अगर आपको loan कि आउ सकता है, तो आप हमारी bank से loan ले सकते हैं, हम बड़ी आसानी से loan दे देगे आप को किसी परकार के दोकुमेंट का कोई प्रैसर नहीं होगा आप जैसे चाहेंगे वैसे हम इतना अमाउंट का वगवा को देदेंगे लेकिन अगर वे लोन डेना चाहते हैं तो आप किसे का अपना अपनी सते है सकते हैं और वह अपना को बृध़र प्राइस शेय लेकिन लोन को अपलाई तो आपका सकते हो, आसाने से लोन अपलाई हो जाएगा, यौकि आजकाल प्राइविट एंजियो, प्राइविट बैंक और प्राइविट फाइनिसर जो हैं, वो इतना पैसा लेकर बैथे हैं, क्योंकि उनकों कोई भी प्रोबल्म नहीं आपको लोन लोण को पास penalty और व्याज इतने पैसे हैं इतने पैसे आते हैं कि वह आगें से आगे लोगों को जो है वो को इंट्रेंट में पैसा दैते हैं आरपोष मिलने असान नहीं था लेकिन आज IT किसी लेलो आपको बड़ी आसानी से लोन मिलता है आपने लोन लिया लेकिन उसको ट्रंस कंडिसे नहीं पहुंचा आपने लंबे समय के लिए लेकिन आपको यह पता दिये कि वो कितना गुना आपको भगना पड़ेगा आज काल मेरे पास कई ऐसे उदारें हैं काफी मेरे ऐसे क्ल मेरा सभी नागरिक बंदों से निवेदन है कि प्लीज आप लोगों को अगर जवरत ना है तो आप लोन ना लें बहुत मुस्वत होगी कोई ओप्सन नहीं है कुछ भी कोई विकल्प आपके पास नहीं है तो ऐसे स्कृति में अगर आपकी मजबूरी है तो आप लोन ले सक होगे कि आपके पास बचने के लिए संपत्टी है या नहीं है अगर बेचने की संपत्ती आपके पास नहीं है और उस पैसे और उस करजे को अगर आप नहीं चुका पाएए तो फिर आपको कंगाल लणना पड़ेगा आपको हाथ में कटोडणा लेना पर जाएगा ऐसे वेक्ति के पास मेहने के 5,000 रुपे की income of source नहीं है, ऐसे वेक्ति के पास 7,000 रुपे मेहने की किस्त आ रही है, अब फर्स जब पैसा मिलता है तो दो तिन किस्त भरने में उसको कोई problem नहीं होती, बड़ी आसानी के साथ किस्त भर देता है, लेकिन जब धेरे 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 उसक यह उपर जब भोच पड़ता है, तब वो किस बरने में ऐसफल होता है, और जब किस बरने में ऐसफल होता है, तब इन प्राइविट कंपनियों की और बैंकों की जो income है वो सुरू होती है, पैल्टी के तोर पर पैसा वसूली, आप लोगों को यकीन नहीं है, आप लोग अ लोग जब दिया जाता है, उस समय आपको लोग का इंट्रेस्ट मातर 6% ब्याज बताया जाता है, लेकिन वो 6% ब्याज नहीं होता, वो पैनल्टी को जोड़ कर 2 रुपए यालि 20% से भी उपर इंट्रेस्ट होता है, इसकी जानकारी किशी को भी नहीं है, मैं आप से निव लेकिन पैसा देना बड़ा मुश्किल होता है, बिना व्याज के पैसे भी हम दे नहीं पाते हैं, तो हम इतना बड़ा इंट्रेस्ट का अमाउंट, इतना बड़ा अमाउंट हम तहां से चुखाएंगे, बहुत से ऐसे वेक्ति हैं, जिस वेक्ति की इंकम अप्सोर्स, 2-5- हजार-दस हजार रुपे महने की है, उसका परिवार का खर्चा है, लोन की किस्त है, वो ना तो लोन की किस्त चुका पाता है, ना घर में अपने बच्चों का पालम कोशन सही दरी की शिकर पाता है, ऐसे कई उतारण हमारे सामने, जिन्होंने आज से दो साल पहले तीन रुपे का लोन दिया था, और दो साल से वो साथ हजार रुपे महने की किस्त बर रहे हैं, और आज भी बैंक या प्राइविट कमपनी जिन्होंने उनको लोन दिया था, आज भी वो उनकी पैलेंटी और वो सब इंट्रेस्ट वगरत जोड़कर आज भी वो तीन लाग रु नहीं है, या आपकी फिक्स कोई इंकम नहीं है, तो ऐसे में आप लोग लोन लेकर इस परकार की जाल में ना फसें, और इस परकार का कोई कदम नहीं उठाएं, कि फिर आप लोगों को बड़ी मुशिवत का सामना करना पड़े, और आप लोगों को बड़ी मुश्किल में पड़ना पड़े हर एक वेक्ति आजकाल चलन में पड़ा है कि मुझे घर बनाने के लिए पैसों की जद्वत है और पैसे ले ले लेते हैं लेकिन जुगा नहीं पाते हैं सबसे पहले लोन लेते हैं तो आप इस से ब्राओन को एक और होता है सबसे ब्राओन को क्या होता है कि आधार कार्ड च यानि पैन कार्ड के माद्यमन के होते हैं आपका की सिफिल साथ खराब घराई यहां आपका civil score खराब हो जाता है, भविशे में अगर आप उस loan को सही त्रीके से clear नहीं कर पाते हैं, तो भविशे में आपका भी loan ले नहीं पाए में, जब आपको जरुत पड़ेगी उसी समय भी आप loan ले पाए में, इसलिए जरुत के मुताबित आप loan लीजिए, अगर जरुत में फसना पड़ेगा, कि वो घर आपको काचने के लिए आएगा, उस घर में आप सुक्षेन से नहीं रह पाएंगे, आपने बंगला जरूर अच्छा बना लिया होगा, उसमें डेंटिंग बिल्कुल उसमें color paint अच्छा कर लिया होगा, उसमें furniture अच्छा बना लिया होगा लेकिन जब आप उस furniture पर पैठ होगे, तो आपको चूबन होगी, क्योंकि आपको महने की जो किस्त आएगी, वो किस्त सताएगी, इसलिए जितने भी ग्रामिन से लोग हैं, जो सहर की तरफ लाइन कर रहे हैं, जो गाम के लोग हैं, जो अपने पुराने घरों को तोड़ कर नए घर बना रहे हैं, वो जड़ा सावधान हो जाएं, किसी प्राइवेट कंपनियों से पैसा ना लें, क्योंकि ये पैसा आपको तीन गुना भरना पड़ता है, अगर आपने तीन लाग रुपे का लोन लिया है, तो आपको दस लाग रुपे चुखाने पड़ेंगी, औ और उसके बाद भी आपका पिछा नहीं चुटेगा, जब आपने अगर समय पर लोन नहीं दिया, काफी ऐसे केस साइद आप लोगों को सुनाये, दिखाये, पता भी नहीं चलता होगा, कि लोगों के पास ऐस इस परकार के लोन लेकर इतना करजा चड़ गया, इतना करजा कि लास्ट में उनको सुसाइड करना पड़ता है, उनके घर बरबाद हो जाते हैं, उनका सब कुछ बरबाद हो जाता है, इसलिए आप लोग प्लीज इस परकार की कदम नहीं उठाएं, बिना सोचे समझे कोई लोन नहीं लें, और बिना सोचे समझे इस परकार की कोई भी अपलाई नहीं करें, जिससे आपको चुकाने में ऐसा मरता रहे, आप समय पर लोग ना चुका पाएं, मेरी जानकारी अच्छी लगी है, तो आप सब के साथ सांजा करना, ताकि और आने वाले समय में जो वेक्ति इस परकार की गलतियां कर रहे हैं, वो इस परकार की गलती ना फसें, इस परकार की परिशाने में ना आएं कि उनको आगे जाकर कोई गलत कदम उठाना पड़े या फिर उनको कोई ऐसे मुसिबत में फसना पड़े